हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आप सभी के पसंदीदा यूट्यूब चैनल Rai Educational में। मित्रों, Current अफेयर्स की सीरीज़ हम लोग पूरे साल भर की चला रहे हैं। जनवरी और फरवरी मंथ के Current अफेयर्स हमने अपलोड कर दिए हैं अपने चैनल पर, Rai Educational पर, और इन दोनों मंथ की पीडीएफ भी हमने अपने टेलीग्राम ग्रुप Rai Educational में प्रोवाइड कर दी है। अगर आप तक अभी तक हमारे चैनल से और Rai Educational से नहीं जुड़े हैं टेलीग्राम ग्रुप से, तो जुड़ जाइए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आज इस वीडियो में बातचीत करेंगे हम लोग मार्च महीने के, मार्च 2019 के करंट अफेयर के बारे में, और इसकी भी पूरी पीडीएफ हम अपने टेलीग्राम ग्रुप में अवेलेबल करा देंगे। तो हमारा टेलीग्राम ग्रुप है यहीं, आप ये सिंबल देख सकते हैं आरएआई का, वही हमारा टेलीग्राम ग्रुप है Rai Educational के नाम से। तो पूरा हिंदी में रहेगा सारी चीज़ें। और अगर आप KVS, NVS, DSSSB, super T T, T G T, P G T exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उनका करंट अफेयर सेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट तरीके से वो रहता है, तो हर बार आता है। तो इसको पूरा आप ज़रूर सजो लीजिए, इसकी पूरी तैयारी ज़रूर कर लीजिए। तो आज बातचीत करेंगे मार्च 2019 करंट अफेयर के बारे में। तो चलिए देर न करते वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो मैक्सिमम से मैक्सिमम शेयर करना मत भूलिएगा। So this was our channel theme, हमारे चैनल Rai Educational है ये, जहाँ पे U P T T, C T T, K V S, N V S, D triple S B, T G T, P G T, super T T और सभी टीचिंग एग्ज़ाम की अगर आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो फ्री में तैयारी कर सकते हैं। इसके लिए कुछ नहीं करना होगा, बस आपको चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। और ये इम्पोर्टेंट आपका करंट अफेयर है इसलिए क्योंकि ये हमारे नोट्स जो मैंने अपने लिए नोट्स सजेस्ट करता हूँ, मैं प्रत्येक साल अपने लिए करंट अफेयर के नोट्स बनाता हूँ, उन नोट्स से आपके लिए सीधा ये प्रेषित हो रही वीडियो, तो इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि व्यक्ति विशेष जब अपने लिए कोई नोट्स बनाता है तो उसमें पर्टिकुलर जो इंपॉर्टेंट चीज़ होती है उन्हीं को रखता है, बाकी की जो ढेर सारी चीज़ें होती है कूड़े कबाड़ को नहीं रखता है। तो बातचीत करेंगे एक एक से। चलिए पहले पॉइंट पे बातचीत करते हैं। मोदी जी ने कौन से कार्ड की शुरुआत की है? तो उन्होंने वन नेशन वन कार्ड यानी वन नेशन वन कार्ड की शुरुआत की है। और इसकी इम्पोर्टेंस क्या है वन नेशन वन कार्ड की? इसमें आप ट्रांसपोर्ट का चार्ज, मेट्रो का चार्ज, टोल टैक्स का चार्ज, इन सब चार्जों को आप एक ही कार्ड के ज़रिए आप पूरे देश भर में आप यूज़ कर सकते हैं उसको। ओके, सेकंड पॉइंट है इसमें, स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार 2019 में सबसे स्वच्छ शहर कौन सा निकला है? तो लगातार तीसरी बार आपका इंदौर शहर, मध्य प्रदेश का इंदौर शहर लगातार तीसरी बार आपका सबसे स्वच्छ शहर घोषित हुआ है स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार 2019 के अंतर्गत। और भोपाल भारत की सबसे स्वच्छ राजधानी घोषित की गई है। और गोचर जो एरिया है उत्तराखंड का, वो सबसे स्वच्छ गंगा टाउन घोषित किया गया। तो ये तीन पॉइंट इंपॉर्टेंट है। पुनः बता दूं, स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार 2019 के अंतर्गत भारत का सबसे स्वच्छ शहर इंदौर है, जो लगातार तीसरी बार बना है ये।
इसके अलावा भोपाल का ही भारत की सबसे स्वच्छ राजधानी घोषित की गई है भोपाल को। और गोचर जो उत्तराखंड का एक कह सकते हैं टाउन है, वो सबसे स्वच्छ गंगा टाउन घोषित किया गया है 2019 के अंतर्गत। सुनील लांबा की सेवानिवृत्ति के बाद देश का अगला नौसेना प्रमुख कौन होंगे? ये करमबीर सिंह जी हैं। इसके पहले सुनील लांबा जी थे आपके नौसेना प्रमुख, अब अब हो गए कौन? करमबीर सिंह। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, तीनों सेनाओं के प्रमुखों के बारे में आपको याद होना चाहिए। जैसे आपके दलवीर सिंह जी हैं प्रमुख, इसके अलावा आपके धनुआ, बी एस धनुआ करके हैं आपके वायुसेना प्रमुख, और आपके करमबीर सिंह अब हो गए हैं नौसेना प्रमुख। ललित कला अकादमी द्वारा साठवें राष्ट्रीय अकादमी पुरस्कार में कितने विजेता घोषित किए गए हैं? इसमें पंद्रह विजेता घोषित किए गए हैं। हुरुन 2019 सूची में दस सबसे टॉप रिच पीपल यानी सबसे अमीर व्यक्तियों की जो सूची जारी की गई है, उसमें भारत के मुकेश अंबानी को आठवें नंबर पर स्थान मिला है हुरुन 2019 सूची में। Okay, global teacher prize 2019, global teacher prize 2019 से पीटर तबीची को नवाजा गया है। ये केन्या के साइंस टीचर हैं जिनको ये पुरस्कार प्रदान किया गया है। नेक्स्ट है, नीति आयोग ने फिनटेक कॉन्क्लेव 2019 नई दिल्ली में आयोजित किया है। मैंने ये आप लोगों को बताया है कि कोई भी आपका सम्मेलन हो, कोई भी चर्चा हो, कोई भी समिट हो, वो अगर आपको प्रश्न पे नहीं आ रहा है और ऑप्शन में अगर नई दिल्ली दिया गया है तो हमेशा 95% केसेस में नई दिल्ली ही आपकी सम्मेलन होती है, सारी जगह के सही आंसर होते हैं। तो इस चीज़ को याद रखिएगा। और नीति आयोग का जो ये फिन टेक कॉन्क्लेव 2019 दिल्ली में आयोजित किया गया था, उसका उद्घाटन आरबीआई के गवर्नर अभिकांत दास जो प्रेजेंट टाइम के हैं उन्होंने किया। शक्तिकांत दास, माफ़ करिएगा, शक्तिकांत दास जो हैं आरबीआई के प्रमुख प्रेसिडेंट गवर्नर, उन्होंने किया है। नेक्स्ट है, अमेरिका ने दुनिया के सबसे तेज़ सुपर कंप्यूटर बनाया है, आ, मतलब बनाएगा उसने बोल दिया है, और उसका नाम क्या रखेगा, उसने ऑरोरा नाम रखा है, A U R O R A, Aurora, Hindi में बोलेंगे ऑरोरा। और ये दुनिया का सबसे तेज़ सुपर कंप्यूटर माना जाएगा। और अभी तक 2018 में सबसे तेज़ ओ एल सी एफ चार आपका है समिट, और ये अमेरिका की आई बी एम कंपनी ने बनाया है। ओके, नेक्स्ट है, क्रोएशिया के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से आपके राष्ट्रपति जो जो हैं रामनाथ कोविंद जी, उनको सम्मानित किया गया है। क्रोएशिया के सबसे सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है आपके एंटी सैटेलाइट वेपन का सफल प्रक्षेपण करने वाला ये भारत देश बना है और दुनिया का चौथा देश ये कीर्तिमान हासिल करने में है। और मिशन शक्ति अंतरिक्ष सुरक्षा के अंतर्गत ये कार्य किया गया है, एंटी सैटेलाइट वेपन के अंतर्गत। ओके, जो आपने देखा था मोदी जी का जो भी इस पे लेकर ट्वीट आया था और जो भी भारत अपना बोला गया है कि ज़मीन के साथ साथ हवा में भी शक्ति प्रभुत्व देश बन चुका है, तो वो एंटी सैटेलाइट वेपन के अंतर्गत ही बना है। अब हाल ही में आपको लोकपाल का एक नया टर्म देखने को मिला होगा। हालांकि ये नया कुछ टर्म है नहीं, ये आपके जब भारत संविधान भारत जब स्वतंत्र हुआ था उन्नीस सौ सत्तर में, उस समय चर्चाएं काफ़ी लोग ज़ोरों शोरों से थी। उसके बाद धीरे धीरे ये मध्यम पड़ती गई, लेकिन हाल ही के महीनों में लोकपाल अपने आप में गठित किया गया है। लोकपाल है क्या, पहले इसके बारे में जान लेते हैं। तो ये एक एंटी करप्शन बॉडी होती है, यानी भ्रष्टाचार को मुक्त करने के लिए एक संस्था बनाई जाती है। और लोकपाल कानून वर्ष 2013 में पारित किया गया, ये चीज़ याद रखिएगा। और इसका कार्य क्या होता है कि उच्च सरकारी पदों पर जितने भी कार्यरत व्यक्ति हैं, पदाधिकारी हैं, वो उनके अंदर भ्रष्टता के खिलाफ अगर उनकी शिकायत सुनना है और अगर ऐसी कोई कार्रवाई करता हुआ कोई व्यक्ति पाया जाता है तो उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई करने के लिए ही लोका लोकपाल की समिति का गठित किया गया है। और इसकी इम्पोर्टेंस क्या है, समिति की संरचना अगर देखा जाए लोकपाल की, तो इसमें एक अध्यक्ष होते हैं और आठ टोटल सदस्य होते हैं। अध्यक्ष को लेकर टोटल नौ लोग होते हैं। ओके, तो एक अध्यक्ष दो होते हैं और आठ सदस्य होते हैं। तो अध्यक्ष को शपथ कौन दिलाएगा, आपके राष्ट्रपति दिलाएंगे, और सदस्यों को शपथ आपके अध्यक्ष दिला देंगे, यानी अध्यक्ष को राष्ट्रपति देंगे और फिर अध्यक्ष नियुक्त होने के बाद अन्य सदस्यों को जो आठ सदस्य हैं उनको अध्यक्ष शपथ दिलाएंगे। और सभी का कार्यकाल की बात करें तो सभी का काल कार्यकाल जो होगा वो पाँच वर्षों का होगा। और इम्पोर्टेंट ये है कि भारत का पहला जो लोकपाल नियुक्त किए गए हैं वो पिनाकी चंद्र घोष जी नियुक्त किए गए हैं। कौन? पिनाकी चंद्र घोष। अपने दिमाग जहन और में बैठा लीजिए क्योंकि इनसे प्रश्न बनना ही बनना है। अगले पॉइंट की बात करते हैं तो दुनिया का सबसे ऊंचा पोलिंग स्टेशन यानी मतदान केंद्र, हाल ही दिनों में आपने देखा होगा मतदान का क्रियाकलाप जो भी है चला है, कई राज्यों में आपके विधानसभा चुनाव चले हैं कई, और पूरे देश में आपके लोकसभा चुनाव हुआ है। तो दुनिया का सबसे ऊंचा पोलिंग स्टेशन मतदान केंद्र आपके ताशीगंग, ताशीगंग जो अपने आप में पंद्रह हज़ार फीट है सी लेवल से ऊंचाई उसकी, और हिमाचल प्रदेश का एक गांव है ताशीगंग, उसको बनाया गया था। कजाकिस्तान की नई राजधानी आपकी नूर सुल्तान हो चुकी है। पहले आपकी अस्ताना थी, ठीक है, अस्ताना थी पहले, अब इसी को अब कर दिया गया नूर सुल्तान। क्या? कजाकिस्तान की नई राजधानी नूर सुल्तान, तो इस चीज़ को याद रखिएगा।
नेक्स्ट है वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2019 में पहले नंबर पर आपका फिनलैंड है, ठीक है। और भूटान के प्रस्ताव पर यूएन ने वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट की शुरुआत की थी, इस चीज़ को याद रखिएगा। उन्नीस सौ पंचानवे में भूटान के ही प्रस्ताव से ही ये शुरुआत की गई है इस चीज़ की। और भारत जो है वो काफ़ी बुरी स्थिति में हैप्पीनेस रिपोर्ट में है, 140वीं पोजीशन की भारत की। अगर पिछले साल की बात की जाए 2018 में, तो 2018 में भारत की पोजीशन थी 133वीं, जो और भी घटकर हो गई 140वीं, सात पोजीशन और भी खिसक गई है। फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2020 की बात की जाए तो इसमें भारत में पहली बार हुआ है ये, और ये 2018 में स्पेन ने जीता है इसको, ठीक है। 2018 में इसको स्पेन ने जीता है और 2020 में प्रस्तावित है फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप भारत में होगा। ये पहली बार भारत आयोजित करेगा इसको। मनोहर पर्रिकर जी, ये आप सभी को पता है, मनोहर पर्रिकर जी का निधन हो चुका है और ये गोवा के सीएम रह चुके हैं। और इम्पॉर्टेंट ये है कि चार बार सीएम रह चुके हैं और इकलौते कह सकते हैं ऐसे राजनीतिज्ञ हैं जो आईआईटीएन थे। इन्होंने ही आईआईटी का ये जो कह सकते हैं, फिर उसके बाद आपके दिल्ली के सीएम हैं, आईआईटीएन हैं, तो कई आपके योग्य राजनेता मिलेंगे, लेकिन पहले ऐसे इनको ख्याति प्राप्त है। तो इनको कई उपनामों से जाना जाता है, जैसे रक्षा मंत्री पद पर रहे हैं, मिस्टर क्लीन नाम से जाना जाता था। आईआईटी संस्था से पास पहले विधायक या मुख्यमंत्री ये थे। ओके, तो याद रखिएगा गोवा के चार बार मुख्यमंत्री बन चुके थे ये। और पूरे बात की जाए भारत की तो भारत के ये रक्षा मंत्री रह चुके हैं। गोवा के नए सीएम इनके मरणोपरांत के बाद प्रमोद सावंत जी को बनाया गया था। और साउथ कोस्ट रेलवे जोन ये नया आपका बनेगा और टोटल अब 18 आपके जोन हो जाएंगे और डिवीजन टोटल हो जाएंगे अड़सठ। ये आंध्र प्रदेश में बना है ये। ओके, याद रखिएगा साउथ कोस्ट रेलवे जोन आपका नया जोन बना है, पहले सत्रह जोन थे, अब इसको लेकर अट्ठारह जोन हो गए हैं। ये आंध्र प्रदेश में बना है। साउथ कोस्ट रेलवे जोन का मुख्यालय आपका विशाखापट्टनम में होगा। श्रेयस योजना, ये स्किल डेवलपमेंट ट्रेनिंग की योजना है, इस चीज़ को याद रखिएगा क्योंकि डायरेक्ट पूछ लिया जाता है श्रेयस योजना किससे संबंधित है, तो ये स्किल डेवलपमेंट ट्रेनिंग की योजना है। सीएसओ, सीएसओ यानी सेंट्रल स्टैटिस्टिक ऑर्गेनाइजेशन है, ने 2018-19 के जीडीपी वृद्धि दर को अपने हिसाब से बताया है। जैसे आप देख सकते हैं सीएसओ की पहली बात तो स्थापना जान लीजिए उन्नीस सौ इक्यावन में हुई है और 2018-19 के लिए जीडीपी के बारे में इसने बताया कि पहले तिमाही आठ प्रतिशत रहेगी जीडीपी जो है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट जो भारत की है, दूसरे तिमाही में सात प्रतिशत रहेगी और तीसरे तिमाही में छः दशमलव छः प्रतिशत रहने का अनुमान बताया है सीएसओ ने।
आगे बात करें प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना की शुरुआत आपके वस्त्राल गुजरात से की गई है। अमेरिका ने भारत के साथ जीएसटी खत्म की, जीएसपी, जीएसपी क्या है? ये जनरलाइज सिस्टम ऑफ प्रेफरेंसेस, यानी ये होता था कि आ, कुछ हमारे प्रेफरेंस की कंट्रीज़ हैं जिनको हम छूट देते थे टैक्स पर, वो सेल कर सकते हैं सामान जो भी है आयात निर्यात पे, उनको छूट दिया जाता था। लेकिन अब जो भारत है वो अपने आप में ग्रोइंग कंट्रीज़ हो चुकी है, इस वजह से अमेरिका ने जब से ट्रंप आपके राष्ट्रपति बने तब से कई ढेर सारे संशोधन देखने को मिले हैं अमेरिका। अगर मैं बात करूँ पर्टिकुलर अमेरिका की, अमेरिका ने कई समिट से अपने समझौता कर लिया है, वहाँ से तकरार हो चुका है, वो कई समिट को इग्नोर कर चुके हैं। पेरिस क्लाइमेट को हट वहाँ से हट चुके हैं, कई समिट के अंतर्गत जो थे वो उनसे अपना नाम वापस ले चुके हैं। तो जब से ये आया है तब से कुछ ना कुछ रस्साकसी का माहौल देखने को मिला है अमेरिका का अन्य देशों से। बहरहाल आगे बात करते हैं विश्व वन जीव वन्य दिव वन्य जीव दिवस यानी वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे, ये तीन मार्च को प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। और भारत में पहली बार बीस रुपए के सिक्के जारी किए गए, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। दस रुपये का सिक्का आप आपने देखा होगा, लेकिन मार्च में ये बीस रुपये के सिक्के जारी किए गए। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस इंपॉर्टेंट है, आठ मार्च, वर्ल्ड आपके वुमेन डे है, आठ मार्च को मनाया जाता है। और इसकी थीम इस वर्ष की इंपॉर्टेंट है, बैलेंस फॉर बेटर। क्या है? Balance for better. विश्व की सबसे बुजुर्ग महिला 116 साल की काने तनाका, ये कहाँ की हैं? जापान की। क्या नाम है इनका? काने तनाका, याद रखिएगा। विश्व की सबसे बुजुर्ग महिला 116 वर्ष की हैं, काने तनाका, कहाँ की हैं? जापान की। निर्वाचन आयोग, इस समय आपके सुनील अरोड़ा जी थे, और चुनाव 2019 की घोषणा जो की थी तो उसके बारे में थोड़ी सी जानकारी ले लीजिए। ये चुनाव जो था ये सत्रहवीं लोकसभा चुनाव था, 543 सीटें होती हैं लोकसभा की। 11 अप्रैल से 19 मई सात चरणों में चुनाव हुआ था। याद रखिएगा कितने चरण, डेट अगर नहीं याद है, अगर क्वेश्चन जो पूछेगा तो चरण का पूछ सकता है पर्टिकुलर, कितने चरण थे तो कितने, सात। और सभी जगह ईवीएम के साथ वीवीपैट लगाए गए थे। वीवीपैट यानी कि वेरिफिकेशन वोटिंग, यानी आप जिसको वोट दे रहे हैं, अब आपने देखा होगा कि वहाँ पे उसका चिन्ह आपको पता चल जाएगा कि हमने वोट किसको दिया है, वो वेरीफाई हो जाएगा। ओके, ताकि इससे कंफर्म रहेगा कि कोई भ्रष्टाचारिता या कोई दूसरी चीज़ ना हुई हो, घालमेल ना हुआ हो, सबको पारदर्शी तरीके से बनाया गया था इस बार। विमान दुर्घटनाओं को रोकने के लिए किस पर रोक लगी है? बोइंग सात सौ सैंतीस मैक्स एरोप्लेन पर रोक लगा दी गई है, क्योंकि उसका कुछ डिज़ाइन ही ऐसा था जिसमें सबसे ज़्यादा दुर्घटनाएं विमान की देखी जा रही थी। किसकी? बोइंग सात सौ सैंतीस मैक्स की। एलआईसी के नए चेयरमैन आपके एम आर कुमार जी को बनाया गया है। एम आर कुमार जी को एलआईसी का नया चेयरमैन बनाया गया है। चक्रवाती तूफान इडाई, इडाई तूफान और आपने कई चक्रवाती तूफान तितली, तितली तो बहुत ज़्यादा फेमस हुआ था। तितली ये आपके कहाँ पे आता है? ये उड़ीसा राज्य में आता है, आपको सभी को पता है।
बहुत इंपॉर्टेंट है तितली। और जो इडाई है ये आपके मोजाम्बिक, जिम्बाब्वे और मालावी, ये तीन देश के इसके हैं, आपके अफ्रीका महाद्वीप के हैं। तो मोजाम्बिक, जिम्बाब्वे और मालावी में आया था क्या आपका इडाई तूफान। और एक फानी करके तूफान आया था, आप सभी को पता होगा। ओके, तो जापान एरिया में काफ़ी तबाही मचाई थी, आप सभी को ये जान जानकर ये पता चलना चाहिए कि कहाँ कहाँ कौन कौन से प्रमुख तूफान आए थे जो एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट हो सकते हैं। एशियन यूथ एथलेटिक चैंपियनशिप 2019, इसमें पहला आपका चाइना आया, दूसरे नंबर पे भारत आया। इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि दूसरे नंबर पे भारत रहा है 26 गोल्ड आपके 26 टोटल मेडल के साथ, पहले नंबर पे चाइना रहा है टोटल 31 मेडल के साथ। इंटरनेशनल हैप्पीनेस डे ये आपके 20 मार्च को प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है और इस वर्ष की थीम क्या थी? हैप्पियर टुगेदर, एक साथ खुश रहें। इंटरनेशनल वाटर डे 22 मार्च को मनाया जाता है, ये आप सभी को पता है। और 22 अप्रैल को आपका पृथ्वी दिवस मनाया जाता है, जिससे आप याद कर सकते हैं कि एक महीने पहले आपका पानी पहले आएगा, फिर हमारी पृथ्वी आएगी। ओके, साफ यानी कि South Asian Football Federation women championship 2019 आपका भारत ने पांचवी बार ये जीता है और इस बार रनर रहा है नेपाल। प्रत्येक वर्ष भारत जीता है, याद रखिएगा। साफ अगर वुमेन्स चैंपियनशिप 2019 की बात की जाए तो भारत जीता है, लगातार इसकी पांचवी जीत है और रनर रहा है नेपाल। विश्व टीबी दिवस छः दिवस जो है विश्व टीबी दिवस आपका 24 मार्च को मनाया जाता है और इस बार की थीम क्या थी? It's time. क्या है? It's time. 23 मार्च को पाकिस्तान अपना राष्ट्रीय दिवस मनाता है क्योंकि 23 मार्च 1940 को लाहौर प्रस्ताव पारित हुआ था, इस वजह से तेईस मार्च को पाकिस्तान अपना राष्ट्रीय दिवस मनाता है। 2018 का व्यास सम्मान किसको दिया गया था? लीलाधर जगुड़ी जी को 2018 का व्यास सम्मान दिया गया है। और किस लिए दिया गया? उनके कविता संग्रह जितने लोग उतने प्रेम के लिए दिया गया। कौन सा कविता संग्रह? जितने लोग उतने प्रेम। चौंसठवें फिल्म फेयर 2019 के बारे में थोड़ा आप जानकारी ले लें। तो इस बार जो फिल्म फेयर 2019 में हुआ ये चौंसठवां था। ये पहले नंबर याद कर लीजिए, चौंसठवां। सर्वश्रेष्ठ फिल्म आपकी राजी रही है, आप सभी को पता है, राजी फिल्म देखी होगी आपने। और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता आपके रणबीर कपूर जी रहे हैं मूवी संजू से। और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री आप रही हैं आलिया भट्ट जी, पुनः राजी फिल्म से। और जनगणना की बात की जाए तो प्रेजेंट टाइम में हम लोग 2011 जनगणना यानी सेंसस को पढ़ते हैं और अगली जनगणना आपकी 2021 में होगी, यानी 10-10 सालों पे आपकी जनगणना होती है, आपको पता है। स्काईट्रैक्स वर्ल्ड एयरपोर्ट 2019 के अनुसार विश्व का सबसे बेहतरीन एयरपोर्ट है आपका चांगी एयरपोर्ट सिंगापुर का। और ये पहली बार नहीं, ये लगातार सातवीं बार विश्व प्रभुत्व पे बनने वाला ये एयरपोर्ट है। तो सात बार लगातार चांगी एयरपोर्ट सिंगापुर का विश्व का सबसे बेहतरीन एयरपोर्ट माना गया है।
विश्व की सबसे लंबी सॉल्ट केव, नमक की गुफा सबसे लंबी इजराइल में पाई गई है और ये माउंट सोडोम सबसे लंबा पर्वत इसी में है। माउंट सोडोम जो है वो सबसे लंबा पर्वत है, उसी के अंतर्गत इजराइल में सबसे लंबी गुफा पाई गई है सॉल्ट केव। राजस्थान का स्थापना दिवस 30 मार्च को प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। पुस्तक इंडियन फिजिकल फेडरेश फेडरलिज्म ये लिखी है why we Reddy साहब ने। किसने? Why we Reddy साहब ने। शारदा कॉरिडोर बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पाकिस्तान में है, पीओके में है। शारदा कॉरिडोर यानी कि वहाँ पे पीओके एरिया में एक गांव है, वहाँ पे माता सरस्वती जी की एक मंदिर है, तो उसके लिए शारदा कॉरिडोर का बनाया जा रहा है ताकि उसका जीर्णोद्धार हो सके और वहाँ पे पूजा पाठ का क्रियाकलाप शुरू हो सके। मॉकडिंग शब्द संबंधित है, ये क्रिकेट से संबंधित है। जब बॉलर जो है वो रनर को रन आउट कर सकता है, जैसा आपने देखा होगा आईपीएल में अश्विन जी इसको लेकर काफ़ी घिरे हुए थे, लेकिन उनकी वजह से, उनके पहले कदम बढ़ाने की वजह से एक नया रूल आपके आ गया है कि जैसे बॉलर बॉलिंग करता है और रनर जो है वो क्रीज छोड़ के आगे बढ़ जाता है, तो बॉल फेंकने की जगह वो उसको विकेट बिल अगर गिरा देता है बॉलर, तो आपका ये रनर आउट माना जाता है। ओके, इसको बोलते हैं मॉकडिंग, मॉकडिंग बोलते हैं। पुस्तक आपकी every vote counts the story of Indian election, ये आपके नवीन चावला जी की एक किताब है, लेख है, और ये पूर्व चुनाव आयुक्त रह चुके हैं। कौन है? पूर्व चुनाव आयुक्त नवीन चावला जी। आगे बढ़ते हैं हम तो गोलन की पहाड़ियाँ ये कहाँ पे हैं? ये आपके सीरिया इजराइल के बीच में है, सीरिया इजराइल बॉर्डर पर है गोलन की पहाड़ियाँ। इंपॉर्टेंट है रिसेंट की, इस वजह से आपको पढ़ना पड़ेगा क्योंकि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है ये। 2019 एबल पुरस्कार दिया गया है करेन उहलेनबेक को, ये गणित क्षेत्र में नॉर्वे द्वारा दिया जाता है प्रत्येक वर्ष, तो एबल पुरस्कार जो है करेन उहलेनबेक को दिया गया है। मित्र शक्ति 6 सैन्य अभ्यास, आप भारत सभी को पता है मित्र शक्ति हम लोग भारत और श्रीलंका के बीच में करते हैं, इस बार छठवां इसकी वर्षगांठ थी। इंडियन सुपर लीग 2019 जीता आपके बेंगलोर एफसी ने, आप सभी को पता है फुटबॉल का जो होता है वो बेंगलोर एफसी ने 2019 का जीता और रनर रहा है एफसी गोवा। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2019 जीती है आपकी कर्नाटका ने और रनर रहा है महाराष्ट्र। भारत के वर्तमान वित्त सचिव हैं सुभाष चंद्र गर्ग और पूर्व रहे हैं अजय नारायण झा। 28 फरवरी 2019 को ये रिटायर हो चुके हैं। नोबेल पुरस्कार विजेता डॉक्टर झोरेस अल्फेरोव का निधन हो गया। ये रूस के क्या थे? वैज्ञानिक थे ये। आज़ादी के दीवाने संग्रहालय ये नई दिल्ली में स्थापित किया गया है, आज़ादी के दीवाने संग्रहालय। और हैलाकंडी जिला जो है ये असम का है, ये रिसेंट में न्यूज़ में आया था, इसलिए आपको पता होना चाहिए कहाँ पे ये असम में। शीरा ये मोलेसेस पर प्रतिबंध प्रतिबंध लगाया गया कहाँ पे, ये आपके ये असम में ये प्रतिबंध लगाया गया है। 500 छक्के लगाने का रिकॉर्ड का है क्रिस गेल के नाम है आपके। 2019 को जल का वर्ष घोषित किया गया है कर्नाटका ने, कर्नाटका ने 2019 को जल का वर्ष घोषित किया गया है। ब्रिटेन ने ब्लैक होल सिक्का जारी किया, इंपॉर्टेंट है, ब्रिटेन ने ब्लैक होल सिक्का जारी किया है किसकी याद में, सम्मान में, स्टीफन हॉकिन, जो जाने माने आ, कह सकते हैं कि आइजक न्यूटन के बाद और आपके माने वैज्ञानिक जो जाने माने पृथ्वी के वैज्ञानिक उनके में प्रमुख वैज्ञानिक होते हैं जिन्होंने ब्लैक होल की थ्योरी प्रतिपादित की थी। यूनिवर्स के डिस्कवरी के बारे में, यूनिवर्स कैसे ओरिजिन हुआ था, ओरिजिन ऑफ यूनिवर्स के बारे में कई ढेर सारी इनकी कृतियाँ हैं, किताबें हैं जो डिस्कवरी इनकी बताती है। देश के पाँच सौवें पासपोर्ट केंद्र कहाँ बना है, पाँच सौवां पासपोर्ट केंद्र, तो ये आपके प्रतापगढ़ में बना है, रा, प्रतापगढ़ राजस्थान में। 15 मार्च 2019 को न्यूजीलैंड में आतंकवादी जो हमला हुआ ये कहाँ हुआ था, ये क्राइस्ट चर्च में हुआ था। कहाँ पे, क्राइस्ट चर्च में। भारत में सबसे गहरी साल्ट केव की खोज आपके मेघालय के क्रेम उम लाडा, मेघालय के एरिया में जहाँ पे जिस एरिया को बोलते हैं क्रेम उम लाडा, वहाँ पे ये सबसे भारत की सबसे गहरी शाफ्ट केव की खोज की गई है। निर्वाचन आयोग ने भारत का पहला ट्रांसजेंडर चुनाव एम्बेसडर नियुक्त किया है गौरी सावंत को। किसको? गौरी सावंत को। ट्रांसजेंडर है इसलिए इंपॉर्टेंट है ये। क्लियर पोलोसॉक ये ऑस्ट्रेलिया की हैं और पुरुषों के अंतर्राष्ट्रीय वनडे मैच में अंपायर बनने वाली पहली महिला बनी है। ये इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ को बहुत एकदम इंपॉर्टेंट तरीके से अपने नोट में ध्यान दीजिएगा। क्लेयर पोलोसॉक ऑस्ट्रेलिया की हैं, इनको पुरुषों के अंतर्राष्ट्रीय वनडे मैच में अंपायर बनने की, बनने का इनको सबसे बड़ा सम्मान मिला है। So this was all about आपके मार्च मंथ 2019 के करंट अफेयर। I hope कि आपको करंट अफेयर हमारे नोट से बहुत बेहतर लग रहे होंगे और इसकी पूरी पीडीएफ हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे अवेलेबल है, तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप Rai Educational जुड़ जाइए और चैनल पर नहीं है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपके आने वाले जितने भी एग्जाम हैं, चाहे आप UP TET, C TET, KVS, NVS, D triple S B, T G T, P G T, super T T या कोई भी टीचिंग एग्जाम की प्रिपरेशन करते हैं, आपको फ्री में पूरी तैयारी हम कराते हैं। धन्यवाद।